Hello everyone, very good morning. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel teaching Wallah पर, जहां पर हम लोग कर रहे हैं विज्ञान विषय की तैयारी। चाहे एग्जाम हो आपका bpsc tre 2.0 में 6 to 8, 9 to 10 जो भी बच्चे हैं, या UP TET, super TET, C TET, जितने भी एग्जाम होते हैं सभी के लिए सेशन जो है आपका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। आज की क्लास में कुछ स्पेशल क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जितने बच्चे भी केमिस्ट्री पढ़ चुके हैं हमसे पहले, ठीक है, वो तो उन सबको तो मौज आने वाली है, लेकिन जो बच्चे नहीं पढ़े हैं उनको अंदर से ऐसा फील होने वाला है कि लाओ हम क्लास से चले जाएं, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं क्वेश्चन का लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है, ठीक है। लेकिन भाई क्योंकि एग्जाम इंपॉर्टेंट है, सिलेक्शन चाहिए आपको, तो आप जो है आए या फिर क्वेश्चन नहीं आए, लास्ट तक प्रॉमिस करो अपने आप से पहले ही क्लास में हमें बने रहना है, ध्यान से सुनना है, क्योंकि बहुत सारी चीजें सीखने वाले हो इस क्लास में। तो चलिए बिना लेट किए हुए हम शुरू करेंगे। एक बार जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे की तैयारी कैसी चल रही है आप लोगों की। जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे आपकी तैयारी कैसी चल रही है। कल हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन केमिस्ट्री के किए हुए थे, हमने बताया था कि दो क्लास आपकी बायो की हो चुकी हैं, अब दो क्लास में हम लोग केमिस्ट्री करने वाले हैं। अब आप किसी भी कैटेगरी के बच्चे हो, ठीक है, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अपने सेशन को और जल्दी जल्दी से ज्वाइन कर लो, ठीक है, क्योंकि टॉपिक आज हमारा रहेगा जिसमें कि हमने कल आपको बताया था half life time period, half life time period, ठीक है, जिसको कहते हो अर्ध आयु काल। ये सारे चीजें आपके एमपीटेट वर्ग दो का जो बैच कंप्लीट हो चुका है उस पर करवाया गया है। बच्चों ने कहा था मैम क्वेश्चन की प्रैक्टिस, तो अब क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो रही है, ठीक है। अर्ध आयु काल, इसके अलावा कौन से समस्थानिक का क्या यूज होता है, ये सारी चीजें। क्या हो गया प्रियंका, ये मैंने देखा है इस समय मेरी क्लास में जितने भी बैच में प्रियंका नाम की छात्रा है, इनको बड़ी समस्या है, मैम मेरी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, मैम हमने बैच जो है लेट से ज्वाइन किया है, मतलब ऐसा क्या है ये बताओ, ये हमने गौर किया है। इसके पहले जो हमारे सेशन हो चुके हैं सेवेंटी क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, यहाँ सेवेंटी वन से स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग का क्वेश्चन आपको इजी लक्स, जुगनू को मजा आ गया है। कार्बन डेटिंग निम्न की आयु निर्धारित करता है। कार्बन डेटिंग का यूज हम किसमें करते हैं? कार्बन डेटिंग का यूज हम किसकी आयु को पता लगाने में करते हैं? अच्छा, पोल नहीं है ना हमारे बीच में, अभी आपको पोल मिलते हैं।
ठीक है, अभी आपको पोल मिलेंगे, उस पर आपको आंसर करना है। चलो तब तक आंसर कर दो। एक प्रश्न का तो ऐसे ही आंसर करो, दौड़ के आंसर करना है। इस प्रश्न का दौड़ के आंसर करना है। कार्बन डेटिंग का यूज जो है हम लोग जीवाश्मों की आयु को ज्ञात करने के लिए, ठीक है, जीवाश्मों की आयु ज्ञात करने के लिए कार्बन डेटिंग का यूज किया जाता है कि जो जीवाश्म है, जीवाश्म आप जानते हो ना, जमीन के नीचे, जमीन के नीचे जो है जो पेड़ पौधे जीव जंतु दब गए हैं, हजारों साल सैकड़ों साल बाद जीवाश्म फॉसिल बन जाते हैं, जिनसे हमें पेट्रोलियम वगैरह मिलता है, कोयला वगैरह मिलता है, ये सारी चीजें मिलती हैं। अरे बस बस, हमने सिर्फ बोला है ऐसा, अब टारगेट नहीं करना है प्रियंका को, ठीक है, ए वाला आंसर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। कार्बन तिथि निर्धारण में कार्बन का कौन सा समस्थानिक, कार्बन का कौन सा समस्थानिक जो है, कार्बन का कौन सा समस्थानिक जो है यूज किया जाता है? कार्बन का कौन सा समस्थानिक कार्बन तिथि निर्धारण में करते हैं? ये सारी चीजें नोट्स में आपको बताई गई हैं, जो क्लास आपकी होती है किसका यूज करते हैं। बहुत इंटेलिजेंट होती है प्रियंका, बहुत इंटेलिजेंट है हमारी क्लास में। C six fourteen, six C fourteen, six C thirteen, six C twelve और वह सिक्स सी फोर्टीन। जल्दी से आंसर करेंगे, जल्दी से आंसर करेंगे। साथ ही साथ आपको बता देते हैं इन सभी की पीडीएफ हमारे Telegram channel science by Sarika ma'am में मिल जाएगी आपको, ठीक है। सिक्स सी फोर्टीन ये कार्बन का समस्थानिक है जिसका यूज हम लोग, जिसका यूज हम लोग जो है कार्बन तिथि निर्धारण करने में करते हैं, ठीक है। गुड मॉर्निंग शिवानी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73। अब यहां से चीजें आपको नहीं मिलेंगी, यहां से चीजें आपको नहीं मिलेंगी भाई, ये दोनों तरफ की बात नहीं है। प्रियंका बहुत इंटेलिजेंट है, मतलब बहुत अच्छे से जवाब देती है। हाँ भाई ये टारगेट मत करो प्लीज, ठीक है कि अच्छा एक को पकड़ लिया, हमने सिर्फ एक बोल दिया कि जो है चीजें ज्यादा है, बाकी कोई इंटेंशन थोड़ी है। बहुत अच्छी लड़की है। एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु काल 10 दिन है, इसका अभिप्राय क्या है? इसका अभिप्राय क्या है ये बताएंगे। पदार्थ का पूर्ण विघटन 20 दिनों में हो जाएगा, ध्यान से करिएगा। पदार्थ का पूर्ण विघटन 40 दिनों में हो जाएगा। पदार्थ के 3/4 भाग का विघटन 20 दिनों में हो जाएगा। पदार्थ के 1/4 भाग का विघटन 5 दिन में हो जाएगा। नहीं बनते कोई बात नहीं, जल्दी से बताएंगे। नहीं होता है तो हम लोग क्लास में सीखेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है, हम लोग सीखेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है। एक रेडियोधर्म पदार्थ का अर्ध आयु काल 10 दिन है। अब इस 10 दिन है, इसका क्या मतलब हुआ, इसका क्या अभिप्राय है, ये बताएंगे।
दस दिन है इसका क्या मतलब? टी हाफ़, टी हाफ़ तुम्हारा दस दिन दिया हुआ है, ठीक। जैसे मान लो कोई भी पदार्थ आप एक लेते हो, एक का अगर आप अर्ध आयु काल निकालते हो तो कितना हो जाता है, वन बाई टू करते हो, वन बाई टू करते हो। फिर आप अगर इसका भी हाफ करते हो, अर्ध आयु काल निकालते हो, वन बाई फोर हो जाता है। भाई इसका भी आधा करोगे तो वन बाई फोर हो जाएगा ना। क्वेश्चन क्या रहा है, अर्ध आयु दस दिन है, इसका क्या मतलब है? पूर्ण विघटन बीस दिनों में होगा, पूर्ण विघटन चालीस दिनों में होगा, तीन बटे चार भाग का विघटन बीस दिनों में होगा, या एक बटे चार भाग का विघटन पांच दिनों में होगा। चलो हम देख लेते हैं, हम देख लेते हैं कैसे सॉल्व करना है। भैया ये एक बटे चार है, ये एक है, एक बटे चार, एक में से एक बटे चार माइनस करो, कितना आ गया, तीन बटे चार। अब हम देख लेते हैं तीन बटे चार भाग का विघटन कितने दिन में हुआ। आपको क्वेश्चन में दे रखा है एक का विघटन कितने दिनों में होता है, दस दिनों में होता है, दस दिनों में। ये कितनी बार हाफ किए गए हैं, दो बार ही हाफ किए गए हैं, तो टू हाफ कितना हो जाएगा, दस दूनी बीस हो जाएगा। यानी कि तीन बटे चार भाग का विघटन, तीन बटे चार भाग का विघटन कितने दिनों में होगा, बीस दिन में हो जाएगा। कितने दिनों में होगा, बीस दिन में हो जाएगा। समझ गए कि नहीं समझे? बीस दिन में हो जाएगा। तीन बटे चार भाग का विघटन बीस दिन में हो जाएगा। जल्दी से बताएंगे, सभी को समझ में आया? एक बार जल्दी से थम्स अप करेंगे इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे कर रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं प्रियंका। जैसे कि कह रहा है बस तुमसे क्वेश्चन दे दिया गया है, तुमको बस एक लाइन दे दी गई है, आपको फिर इनसे निकालना है। कह रहा है पदार्थ का पूर्ण विघटन बीस दिन में हो जाएगा। अब हमारे पास पद, एक पद, जैसे मान लो एक चीज है, इसका विघटन बीस दिन में कैसे हो जाएगा, जब कह रहा है अर्धायु काल दस दिन है, तो ये तो गलत हो गया। पदार्थ का पूर्ण विघटन चालीस दिन में हो जाएगा, भैया एक अर्धायु काल दस दिन दे रखा है, पदार्थ का पूरा विघटन कैसे चालीस दिन में हो जाएगा, ये भी गलत हो गया। कह रहा है तीन बटे चार भाग का विघटन, तो देख लेते हैं, अगर एक भाग को आधा करते हो आधा होता है, फिर इसको भी आधा करते हो एक बटे चार होता है, फिर देख लेते हैं कितना, तीन बटे चार भाग कितने हाफ हो रहे, एक बराबर दस तो दो बराबर कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, बीस। तो तीन बटे चार भाग का विघटन बीस दिन में हुआ। कह रहा एक बटे चार भाग का विघटन पांच दिनों में, पांच कैसे आ जाएंगे जब एक तुम्हारा दस दिन में तो एक बटे चार तुम्हारा पांच दिन में नहीं होगा। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी वाला।
करेक्ट आंसर आपका सी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अभी दो तीन और करोगे और अच्छे से समझ में आ जाएंगे। रेडियोधर्मी पदार्थ का आधा जीवन काल यानी T half equal to seventy days, उसी पदार्थ का एक ग्राम, एक ग्राम कितने दिन में 0.25 ग्राम रह जाएगा? एक ग्राम कितने दिनों में 0.25 रह जाएगा? कितने दिनों में 0.25 ग्राम रह जाएगा, ये बताना है आपको। कितने दिनों में रह जाएगा? आपको पता है, आपको पता है। अब मेरी बात अभी रुको, अगर किसी को नहीं पता है अर्धायु काल क्या होता है तो अभी हम समझाते हैं, पहले इसको समझ लो। चलो अच्छा पहले यही बता दें क्योंकि जब तुम्हें पता ही नहीं है तो क्या समझोगे। अर्ध आयु काल क्या होता है? अर्ध आयु काल, हाफ लाइफ पीरियड, ठीक है, हाफ लाइफ पीरियड मतलब क्या हुआ? मतलब प्लीज आपस में बातें मत करो, यहाँ पे ध्यान दो। हाफ लाइफ पीरियड का क्या मतलब हुआ? किसी पदार्थ को आधा होने में, किसी पदार्थ को आधा होने में, आधा होने में लगा समय, लगा समय क्या कहलाता है? अर्ध आयु काल कहलाता है। क्या कहलाता है? अर्ध आयु काल कहलाता है। किसी पदार्थ का आधा होने में लगा समय अर्ध आयु काल कहलाता है। समझ गए कि नहीं समझे? इसको ही कहते, जैसे मेरी बात ध्यान से सुनो, डेली लाइफ वाला एग्जांपल जिससे तुमको समझ में आता है। जैसे तुम एक लीटर दूध लेकर के आए मार्केट से, तुम एक लीटर दूध लेकर के आए, एक लीटर दूध को आधा लीटर बनाने में तुमको जितना समय लगा, ये आम बोलचाल की भाषा, एक लीटर दूध को आधा लीटर बनाने में तुमको जितना समय लगा, ये तो घर की भाषा वाली हो गई कि इसको अर्ध आयु काल कहते हैं। ऐसे ही किसी पदार्थ को, कोई पदार्थ विघटित हो रहा है, जैसे कि मान लो कोई पदार्थ एक था, इसको आधा होने में, ये आधा हुआ, एक का आधा पॉइंट फाइव, तो टी हाफ लगा, फिर इसका भी आधा करेंगे, इसका भी आधा करेंगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव हो गया। क्वेश्चन कह रहा है एक से जीरो पॉइंट टू फाइव होने में कितना अर्धायु काल लगा। अगर एक अर्धायु काल का मतलब है, अगर एक अर्धायु काल सत्तर दिन के बराबर है तो हमको एक से जीरो पॉइंट टू फाइव बनाने में दो बार अर्धायु काल निकालने पड़े, तो टू हाफ बराबर एक सौ चालीस दिन, सत्तर गुणे दो यानी एक सौ चालीस दिन। ये समझ आया कि नहीं समझ आया?
हाँ ट्वेल्थ क्लास में पढ़े थे आप लोग, ट्वेल्थ क्लास टेंथ क्लास में ही पढ़े होगे। कितना हो जाएगा? अब आया समझ में अर्धायु काल कैसे निकालते हैं? किसी पदार्थ को आधा करने में, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं डायरेक्ट तुम आधा कर दो, मतलब डायरेक्ट तुम वन फोर्थ कर दो, एक बार आधा करेंगे फिर उसका भी आधा करेंगे। अभी बोल देता इसका भी आधा, तो तुम एक बार फिर आधा करते, ठीक है। तो इस तरीके से आपको निकालना है, ठीक है। जल्दी से बताएंगे, अब समझ में आया ये वाला क्वेश्चन आ गया, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं। तो रेडियोधर्मी पदार्थ का आधा जीवन काल सत्तर दिन का है, उसी पदार्थ का एक ग्राम कितने दिन बाद 0.25 ग्राम रह जाएगा? एक ग्राम को पहले हम आधा करेंगे, एक ग्राम को पहले हम आधा करेंगे, पॉइंट फाइव हुआ, फिर हम इसको आधा करेंगे एक बार, तो ये तब जा करके 0.25 हुआ, है ना। तो एक ग्राम को मतलब एक को 0.25 बनाने में दो बार हमें अर्धायु करने पड़े। एक अर्धायु बराबर सत्तर दिन, तो दो बराबर कितने के हो जाएगा? सत्तर गुणे दो बराबर एक सौ चालीस दिन हो जाएगा। अब समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ए वाला आंसर आपका हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन क्लियर हुआ? ये यूपी इंस्पायर सब प्लीज अब शांत हो जाओ, ठीक है, अब ज्यादा हो रहा है आपका, ठीक है। ज्योति, प्रियंका, तानिया, पूजा, शिवानी, मिनी, भावना, सही बच्चे बताएंगे। अब आ गया कि नहीं आया? अब ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया कि नहीं आया? आ गया, जुगनू को आ गया ए वाला आंसर। आगे चलें, आगे बढ़ेंगे, एक और क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन इसी पर करेंगे, बताएंगे। किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ रेडियम की अर्धायु काल, मतलब रेडियम को अर्धायु करने पर, ठीक है, सोलह सौ वर्ष लगते हैं। कितने वर्ष बाद ये रेडियो सक्रिय पदार्थ का पच्चीस परसेंट अंश बचेगा? पच्चीस परसेंट अंश का क्या मतलब हुआ? सौ से ये पच्चीस तक गया, सौ से ये पच्चीस तक गया, क्योंकि परसेंटेज में दिया गया है। कह रहा है कितने वर्ष बाद रेडियो सक्रिय पदार्थ का पच्चीस परसेंट बचा, और एक अर्धायु काल बराबर यानी कि टी हाफ तुम्हारा सोलह सौ वर्ष दिया गया है। कह रहा है सौ को पच्चीस करने में कितना टाइम लगा, तो सौ को एक बार पहले हमने हाफ किया तो ये पचास हुए, फिर हमने इसको हाफ किया तो ये तुम्हारे पच्चीस हुए। कितनी बार हमको करना पड़ा? दो बार हमको करना पड़ा। एक अर्धायु काल बराबर, एक अर्धायु काल बराबर सोलह सौ वर्ष, तो दो अर्धायु काल बराबर हो जाएगा सोलह सौ गुणे दो यानी कि बत्तीस सौ वर्ष, यानी कि बत्तीस सौ वर्ष। समझ गए? यानी कि क्या हो जाएगा? यानी बत्तीस सौ वर्ष हो जाएगा। क्लियर हो गई बात कि नहीं क्लियर हुई, ये बताएंगे जल्दी से।
बताएंगे अब कितने बच्चों को डन हुआ, जल्दी से सभी थम्स अप करेंगे, सभी बच्चे थम्स अप करेंगे अगर आपको ये चीजें क्लियर हो गई। ये अर्धायु काल कैसे निकालते हैं, सब थम्स अप करेंगे या फायर वाला साइन भेजेंगे। आग लगनी चाहिए क्योंकि तुम्हें एक टॉपिक क्लियर हो गया है, एक टॉपिक तुम्हारा क्लियर हो गया है, समझ गए? तो क्लास में आग तो लगनी चाहिए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन, आज का प्रश्न संख्या छह, डन, बहुत जबरदस्त। रक्त कैंसर ल्यूकेमिया की रोकथाम के लिए प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक कौन सा है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और जिनको नहीं क्लियर हो ना तो वो लोग सबको देख कर मत करना, हाँ, मेरा मेरा भी क्लियर हो गया, वो रिकॉर्डिंग देख लेना तुम्हारा, ठीक है, दोबारा से रिकॉर्डिंग देख लेना। ल्यूकेमिया आप जानते हो, ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर कैसे हो जाता है? जब हमारी बॉडी में डब्ल्यूबीसी क्या हो जाती है, ज्यादा होती है कि कम होती है, बढ़ जाती है या घट जाती है? ल्यूकीमिया, ठीक है। तो ल्यूकेमिया की रोकथाम के लिए कौन सा रेडियो समस्थानिक यूज किया जाता है? तो हम लोग यूज करते हैं किसका, जल्दी से बताएंगे किसको यूज किया जाता है, किसका यूज करते हैं, जल्दी से बताएंगे क्या हो जाएगा? फॉस्फोरस थर्टी टू, ठीक है, फॉस्फोरस थर्टी टू इस रेडियो समस्थानिक का यूज किया जाता है, बढ़ जाती है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एक नंबर फिक्स कर लो यहाँ से, चाहे आप जनरल साइंस वाले हो उसमें भी पूछा जाएगा, ठीक है, चाहे six to eight nine tenth eleven twelfth कोई भी हो, जनरल साइंस में भी यहाँ से पूछ लिए जाते हैं, सब्जेक्ट स्पेसिफिक में भी यहाँ से पूछ लिए जाते हैं, मतलब एक नंबर फिक्स है तुम्हारा, ठीक है। कोबाल्ट सिक्सटी का यूज शरीर के अंतरंग के अर्बुद का उपचार करने के लिए, तो आयोडीन वन थर्टी वन का उपयोग थायराइड अर्बुद का उपचार करने के लिए, अर्बुद मतलब ट्यूमर एक तरीके से, phosphorus thirty two treatment of leukaemia, gold one ninety eight retina दोषों को दूर करने के लिए। कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है जल्दी से बताएंगे, और सही नहीं है तो यूज हम किसमें करते हैं, कौन सा सही नहीं है? आकांक्षा, नेहा, स्वाति, नीलू, प्रियंका, बबीता, क्या हो जाएगा? गोल्ड 198 रेटिना दोषों का उपचार करने के लिए, रेटिना दोषों का उपचार करने के लिए जो है जो है गोल्ड 98 का उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। बाकी शरीर के शरीर के अंतरंग जो है तुम्हारा ट्यूमर हो जाता है, ठीक है, बॉडी में जो ट्यूमर हो जाता है उसके लिए कोबाल्ट 60 का यूज, थायराइड के ट्यूमर के उपचार के लिए आयोडीन 131, डब्ल्यूबीसी के उपचार के लिए फॉस्फोरस 32 का यूज करते हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है अभिषेक, आप जाके चेक कर सकते हो। कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। कोबाल्ट 60 का यूज हम किसमें करते हैं?
कोबाल्ट सिक्सटी का यूज हम किसमें करते हैं? ठीक है, किसके उपचार में कोबाल्ट सिक्सटी का उपयोग किया जाता है, बताएंगे जल्दी से। कोबाल्ट सिक्सटी का यूज हम लोग किसमें करते हैं और इससे कौन सी रेज उत्सर्जित होती है, कौन सी रेज उत्सर्जित होती है ये बताएंगे, कौन सी रेज उत्सर्जित होती है, किसका, कौन सी? बहुत बढ़िया, गामा रेज जो है इससे निकलती है। गोल्ड वन नाइनटी किसी ने भी आंसर नहीं किया। गोल्ड नाइनटी एट, वन नाइनटी एट का यूज हम किसमें करते हैं? तो भाई इसका जो है प्रदूषण, कचरे में कौन सा प्रदूषण है, कचरे में कौन सा प्रदूषण है, तो प्रदूषण का पता लगाने के लिए करते हैं, प्रदूषण का पता लगाने के लिए गोल्ड वन नाइनटी एट का यूज करते हैं। कोबाल्ट सिक्सटी का यूज किसमें करते हैं? कोबाल्ट सिक्सटी का यूज किसमें करते हैं बताएंगे? कोबाल्ट सिक्सटी का यूज हम लोग किसमें करते हैं? कैंसर ट्रीटमेंट में, ठीक है, कैंसर ट्रीटमेंट, बहुत बढ़िया। लिस्ट वन लिस्ट दो को मैच कराना है, जैसे कि यूरेनियम का समस्थानिक, इसका उपयोग किसमें करेंगे? कोबाल्ट के समस्थानिक का यूज किसमें करेंगे? आयोडीन के समस्थानिक का और रेडियम के समस्थानिक का यूज किसमें करेंगे बताएंगे? किसका उपचार किसमें करेंगे जल्दी से बताएंगे, किसका उपचार किसमें करेंगे? यूरेनियम के समस्थानिक का, कोबाल्ट के समस्थानिक का, यही आयोडीन के समस्थानिक का और रेडियम के समस्थानिक का, किसका उपचार किसमें करते हैं जल्दी से बताएंगे। आप जानते हो यूरेनियम का समस्थानिक, यूरेनियम को हम लोग एक नाभिकीय रिएक्टर में एक ईंधन की तरह प्रयोग करते हैं, न्यूक्लियर फ्यूल की तरह इस्तेमाल किया जाता है। यूरेनियम का इस्तेमाल जो है, यूरेनियम का इस्तेमाल जो है, यूरेनियम के समस्थानिक का उपयोग हम लोग न्यूक्लियर फ्यूल, नाभिकीय ईंधन के लिए करते हैं। इसके अलावा कोबाल्ट के समस्थानिक, अभी बताया सीओ सिक्सटी कैंसर ट्रीटमेंट में इसका यूज किया जाता है। आयोडीन के समस्थानिक के अगर हम उपयोग की बात करते हैं तो आयोडीन की कमी से घेंगा रोग, गोइटर हो जाता है, जिसको गलगंड रोग भी कह दिया जाता है, इसके ट्रीटमेंट के लिए करते हैं। और रेडियम का यूज हम लोग जो है द्वितीयक कैंसर के उपचार के लिए करते हैं, treatment of secondary cancer, ठीक है, ट्रीटमेंट ऑफ सेकेंडरी कैंसर, द्वितीय कैंसर के उपचार के लिए किया जाता है। तो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा? सी वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, फोर वन टू थ्री, यूरेनियम के समस्थानिक का उपयोग न्यूक्लियर फ्यूल, कोबाल्ट के समस्थानिक का उपयोग cancer treatment, isotope of iodine का यूज हम लोग ट्रीटमेंट ऑफ गोइटर, रेडियम के समस्थानिक का यूज हम लोग द्वितीयक कैंसर के उपचार के लिए करते हैं। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। किस प्रकार की अभिक्रिया में सबसे सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होती है? सबसे अधिक हानिकारक रेडिएशन, हार्मफुल रेडिएशन कौन सी रिएक्शन से उत्पन्न होती है? Fusion reaction, fission, chemical reaction या फोटोकेमिकल रिएक्शन? हार्मफुल रेडिएशन किससे उत्पन्न होती है, जल्दी से बताएंगे। संलयन क्या होता है? हाइड्रोजन और हीलियम जो तत्वों का एक तरीके से <clears throat> मिलती हैं आपस में, है ना। जैसे कि सूर्य में कौन सी अभिक्रिया होती है? सूर्य में कौन सी अभिक्रिया होती है? और भाई फिजन में क्या होता है, विखंडन में क्या होता है? जब ये यूरेनियम जो तत्व होता है उसका टूटना, और टूटने से क्या हो जाएगी? विखंडित होना, हानिकारक गैस, हानिकारक रेडिएशन उत्पन्न होगा। ठीक है, सूर्य में आपका कौन सा, सूर्य में आपकी कौन सी अभिक्रिया होती है, जल्दी से बताएंगे। फिजन रिएक्शन में जो है आपकी हार्मफुल रेडिएशन जो है प्रोड्यूस होती है, बी वाला आंसर हो जाएगा। फ्यूजन होता है, नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है सूर्य में। अच्छा, सूर्य की सतह का ताप, सूर्य की सतह का ताप जो है किससे मापते हैं ये बताएंगे। सूर्य की सतह का ताप कितना होता है और ये किससे मापते हैं ये भी बताएंगे। सूर्य की सतह का ताप कितना होता है और ये हम किससे मापते हैं ये भी बताएंगे, जल्दी से बताएंगे। सूर्य की सतह का ताप हम लोग किससे मापते हैं? पायरोमीटर। पायरो मतलब एक तरीके से टेम्परेचर से मतलब होता है, ठीक है, जानते हो बेसिकली, बेसिकली नाभिकीय संलयन में क्या होता है बता सकते हो? नाभिकीय संलयन की क्रिया में क्या होता है? संलयन, ठीक है। जब होता क्या है कि जब दो दो छोटे नाभिक, दो छोटे जुड़ करके एक बड़ा सा नाभिक बनाते हैं, मतलब एक बड़ी चीज बनाना, इसको कह दिया जाता है नाभिकीय संलयन की क्रिया, ठीक है, नाभिकीय संलयन की क्रिया। समझ गए कि नहीं समझ गए? अच्छा ये बताओ जल्दी से, हाइड्रोजन बम की खोज किसने करी थी? हाइड्रोजन बम की खोज, हाइड्रोजन बम की आविष्कार किसने किया था? आंसर बताते जाओ। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था?
हाँ, हाइड्रोजन और हीलियम ही विद्यमान होते हैं सूर्य के अंदर, चाहे सूर्य हो, चाहे तारे हो, चाहे हाइड्रोजन बम हो, इन सब की, इन सब की ऊर्जा का स्रोत, इन सब में ऊर्जा बनना, ऊर्जा का स्रोत कौन सी क्रिया होती है? नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है। कौन सी क्रिया होती है? नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है। समझ गए कि नहीं समझ गए? इन सब में नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है। एडवर्ड टेलर, बहुत बढ़िया, हाइड्रोजन बम का आविष्कार एडवर्ड टेलर ने किया था। किसने किया था? एडवर्ड टेलर ने इसकी खोज करी थी। परमाणु विखंडन किसकी प्रक्रिया है? परमाणु विखंडन किसकी प्रक्रिया? फ्यू फिजन जिसको कह दिया जाता है। जल्दी से बताएंगे, जल्दी बताओ। बी वाला आंसर ध्यान से समझ लो। परमाणु विखंडन जब दो बड़े नाभिक, एक भर भारी परमाणु नाभिक छोटे छोटे चीजों में टूट जाता है, वो तुम्हारा परमाणु विखंडन होता है। बेसिकली परमाणु विखंडन कैसी अभिक्रिया होती है? परमाणु विखंडन एक प्रकार की, एक प्रकार की नियंत्रित अभिक्रिया होती है, नियंत्रण किया जा सकता है, नियंत्रण अभिक्रिया होती है। लेकिन जब भी परमाणु विखंडन अनियंत्रित अभिक्रिया होती है, अनियंत्रित होती है, तब ये परमाणु बम का रूप ले लेता है। ठीक है, किसका? परमाणु बम का। परमाणु बम की खोज किसने की ये बताएंगे। परमाणु बम की खोज किसने करी थी, जल्दी से बताएंगे। परमाणु बम का खोज किसने किया था, जल्दी से बताएंगे, जल्दी फास्ट। ऑटो हॉर्न किसका नाम आता है? ओपेनहीमर किसका नाम आता है? आविष्कार किसने किया? मैंने, वाह, ऑटो हॉर्न का नाम आता है कि परमाणु बम का आविष्कार जो है किसने किया? ऑटो हॉर्न ने किया था। साथ ही साथ आपको ये बता देते हैं, परमाणु बम में ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? परमाणु बम में ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो यूरेनियम और पोलोनियम, यूरेनियम और पोलोनियम का इस्तेमाल जो है परमाणु बम में ईंधन के रूप में किया जाता है। आगे देखेंगे अगला वाला क्वेश्चन।
कुछ कथन और कारण दिए गए हैं। कथन क्या रहा है? परमाणु विखंडन की घटना अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न करती है। रीजन, वह प्रक्रिया जिसमें एक नाभिक दो भागों में टूट जाता है, परमाणु विखंडन कहलाता है। कौन सा सही है, कौन सा गलत है बताएंगे। कौन सा सही है और कौन सा वाला, कौन सा स्टेटमेंट सही है, सभी बच्चे बताएंगे और ध्यान से क्वेश्चन को करेंगे। अगर आप इन क्वेश्चन को हल्के में ले रहे हो कि मतलब मेरे काम के तो नहीं है, या हमको तो ये सारे आते हैं, या हमको पढ़ने की जरूरत नहीं, या ये लेवल मेरे में थोड़ी आएगा इतना टफ, ये सब कुछ भी मत सोचो। आंसर क्या है उसका? आंसर बताया तो, आंसर उसका बताया तो बी वाला आंसर, एक भारी परमाणु नाभिक में उपखंड हो जाता है। ये सब बिना सोचे हुए आपको क्या करना है, पूरे मन से क्वेश्चन के आंसर देने, जो गलत हो जाए, जो हम एक्सप्लेन कर रहे हैं वो सुन करके करेक्ट कर लेना है और रिवीजन करना है आपको, ठीक है। 81 का बी वाला आंसर रानी मैंने बोल दिया। अभिकथन और कारण दो के दोनों ही सही है, क्योंकि परमाणु विखंडन में जो है ना, ठीक है, परमाणु विखंडन की जो क्रिया होती है ना, उसमें संलयन की क्रिया से ज्यादा ऊर्जा उत्पन्न होती है, ठीक है। इसके अलावा परमा जो परमाणु विखंडन होता है इसमें क्या होता है, एक नाभिक दो भागों में टूट जाता है, एक नाभिक दो भागों में टूट जाता है परमाणु विखंडन की क्रिया में। आगे बढ़ेंगे, परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित होता है? परमाणु बम तुम्हारा अनियंत्रित अब नाभिकीय संलयन, अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन, नियंत्रित नाभिकीय विखंडन या फिर नियंत्रित नाभिकीय संलयन, जल्दी से बताइए। अभी अभी आपको मैंने बताया था, अभी अभी हमने आपको, ये बहुत इजी है, बहुत बेसिक, बहुत बेसिक है भाई, ये बहुत बेसिक चीजें हैं। ये क्या हो जाएगा, अभी हमने आपको बताया जो नाभिकीय विखंडन होता है, जो नाभिकीय विखंडन होता है ये आपकी नियंत्रित अभिक्रिया होती है। ये कैसी अभिक्रिया होती है? ये नियंत्रित अभिक्रिया होती है। लेकिन जैसे ही नाभिकीय विखंडन अनियंत्रित अभिक्रिया होती है, अनियंत्रित अभिक्रिया होती है, ये किसकी तरह बिहेव, बिहेव करने लगता है? यह परमाणु बम की तरह बिहेव करने लगता है, परमाणु बम की तरह, जिसकी खोज ऑटो हॉर्न ने की थी। तो परमाणु बम तुम्हारा अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन की तरह वर्क करता है। बी आंसर बिल्कुल सही होगा। आगे चलेंगे, परमाणु प्रस्फोटन किसके द्वारा प्रेरित होता है? परमाणु प्रस्फोटन किसके द्वारा प्रेरित होता है? वही परमाणु बम प्रस्फोटन, विस्फोट हो जाना। नेहा त्रिपाठी, तापीय न्यूक्लियर अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया, नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया, अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया।
ठीक है, परमाणु प्रस्फोटन किसके द्वारा प्रेरित होता है? ध्यान से आंसर करेंगे। आधे बच्चे गायब हैं, करेंगे जल्दी से आंसर। आधे बच्चे, उसके बाद कहेंगे प्रैक्टिस नहीं हो रही, रिवीजन नहीं हो रहा, भूल गए हैं, है ना, दुनिया भर की चीजें बताएंगे, बताएंगे जल्दी से। परमाणु प्रस्फोटन किसके द्वारा प्रेरित होता है? अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। जापान पर गिराए गए परमाणु बमों के नाम क्या थे? जापान पर, हाँ हाँ वही देख रहे हैं, फिर बाद में मैसेज करेंगे टेलीग्राम पे, मैम क्लास कहाँ होती है, हमको तो मिलती ही नहीं है, ये दुनिया भर की चीज है, है ना। और हमने बोला भी था कि आपस में जो है एक दूसरे को बता दिया करो चीजें, बता दिया करो एक दूसरे को चीजें। क्या हो जाएगा? जापान पर कब गिराया गया था? 6 अगस्त, 9 अगस्त को। हिरोशिमा और नागासाकी पर कौन कौन सा? लिटिल बॉय और फैटमैन, हिरोशिमा और नागासाकी पर जापान पर परमाणु बम गिराए गए। उनका नाम था, उनका नाम था लिटिल बॉय और फैटमैन। पर वर्ष, वर्ष 1945 में नागासाकी में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक प्रयुक्त हुआ था? इसमें विस्फोटक कौन सा था जो नागासाकी में गिराया गया था? Sodium, potassium, plutonium, uranium. 1945 में बताएंगे, 1945 में बताएंगे। हमने कह दिया है जितने बच्चे एप्लीकेशन पर क्लास कर रहे हो, अगर तुम सोचोगे कि तुम्हारे लिए अलग से क्वेश्चन आएंगे, है ना, अलग से मैडम टाइम निकालेंगी, तुम्हें प्रैक्टिस करवाएंगी, तो आप गलत हो। यहाँ पे प्रैक्टिस करवाई जा रही है और आप करो, क्योंकि काउंट करके हम क्वेश्चन कभी आज तक नहीं करवाए हैं कि 30 हो गए, टाइम खत्म हो गया। जितना टाइम है पूरे में क्वेश्चन करते रहो। तो ये इस, इतनी प्रैक्टिस कहीं नहीं होती है, जान लो। नागासाकी में, नागासाकी में गिराए गए जो विस्फोटक था उसमें जो है किसका इस्तेमाल किया गया था, कौन सा विस्फोटक था? प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था, ठीक है, प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। चलिए, न्यूक्लियर संलयन के दौरान निम्नलिखित में से क्या होता है?
न्यूक्लियर संलयन, एक तरीके से कह सकते हो नाभिकीय संलयन के दौरान इलेक्ट्रॉन बमबारी से भारी न्यूक्लियस खंडित होता है, एक भारी न्यूक्लियस स्वतः ही खंडित हो जाता है, दो हल्के न्यूक्लियाई मिलकर एक भारी न्यूक्लियर बनाते हैं, एक हल्का न्यूक्लियस स्वतः ही खंडित हो जाता है। बताएँगे क्या हो जाएगा? सौम्या, माया, कांशा, सब बच्चे बताओ जल्दी से, स्पीड में बताओ। हमने कहा है कभी कभी कुछ कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो कि लगता है कि थ्योरी में इसको क्या बताएँ, ये तो बहुत इजी है, है ना, ये तो आते ही होंगे, ये तो क्वेश्चन के फॉर्म में कवर हो जाएँगे, और क्वेश्चन में तो गायब हो, लेकिन तो कहाँ से तुम्हारा कंप्लीट होगा। इसलिए बहुत सारी चीजें आपको क्वेश्चन के फॉर्म में मिलेंगी, तो आप लोग चाहो तो इनके भी नोट बना सकते हो, या पीडीएफ हम टेलीग्राम पे शेयर ही करते हैं, science by Sarika ma'am teaching Wallah search कर लेना, ठीक है। न्यूक्लियर संलयन के दौरान क्या होता है जल्दी से बताएँगे। तो दो हल्के न्यूक्लियाई मिलकर एक भारी न्यूक्लियस बनाते हैं नाभिकीय संलयन की क्रिया में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। कौन सा सौर ऊर्जा का स्रोत है? ठीक है, सौर ऊर्जा का स्रोत कौन सा हो जाएगा? ठीक है, नाभिकीय विखंडन। भैया ये सिक्स टू एट वाली, सिक्स टू एट वाली class BPSC TRE 2.0, six to eight वाली, सुपर टेट वाली, यूपी टेट वाली, यूपी टेट में भी इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। नाइन टेंथ वाले बच्चे भी देख सकते हो क्योंकि नाइन्थ टेंथ क्लास का ये। सौर ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? अभी आपने पढ़ा, सौर ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन होता है। सौर ऊर्जा का स्रोत न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, संलयन होता है। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? जल्दी से, मतलब लगना चाहिए आंसर आ रही है। और अगर हमें बिल्कुल भी लगा कि तुम जो है काम चोरी कर रहे हो तो सोच लेना, ठीक है। हाइड्रोजन बम अभी आपको बताया गया था, सूर्य, तारे, हाइड्रोजन बम, इन सब की ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? नाभिकीय संलयन होता है। और नाभिकीय संलयन कौन सी क्रिया होती है? नाभिकीय संलयन कौन सी क्रिया होती है? अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया होती है। नाभिकीय संलयन हमारी अनियंत्रित, अनियंत्रित अभिक्रिया होती है, समझ गए? तीस तारीख से शुरू हो रहा है, तीस तारीख से अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया होती है। हाइड्रोजन बम में ऊर्जा का स्रोत, हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था। हाइड्रोजन बम किसके द्वारा विकसित किया गया था ये बताएँगे। अभी अभी आपको आंसर भी बताए गए हैं, ऐसा नहीं होता है कि बताया ना जाए और तुमसे पूछ लिया जाए।
कोई बात नहीं पूजा, कोई दिक्कत नहीं। और ऐसा मत सोचना कि अच्छा मैम मेरे इतने सारे लोग आंसर कर रहे हैं, मेरा नहीं देख रही होंगी। एक एक बच्चे का देख रहे हो और हमको सबके बारे में पता है कौन कितने दिन मेरे क्लास में कितने उपस्थित रहते हैं, कौन रेगुलर स्टूडेंट गलत कर रहा है, कौन नया स्टूडेंट अच्छा जवाब दे रहा है, सब दिखता है। ठीक है, हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? एडवर्ड टेलर ने। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड टेलर ने किया था। समझे कि नहीं समझे? हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड टेलर ने। परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया? अब जैसे ये आपको सीखने को मिलेगा, क्या है परमाणु रिएक्टर? परमाणु रिएक्टर का आविष्कार Benoit Fourneyron, Adolf Gaston Eugen Fick, Sandford Fleming या फिर एनरिको फर्मी। बताएंगे परमाणु रिएक्टर, न्यूक्लियर रिएक्टर। ठीक है, हाँ सबके बारे में पता है और तुम लोग बैठ के कर क्या रहे हो ये भी हमको पता है। परमाणु रिएक्टर क्या होता है एक तरीके से, जल्दी से बताएंगे। परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया था? बहुत जबरदस्त, नहीं पता होगा तो आज पता चल जाएगा, नहीं पता होगा तो आज पता चल जाएगा। परमाणु रिएक्टर का आविष्कार एनरिको फर्मी ने किया था। किसने किया था? एनरिको फर्मी ने। क्या होता है परमाणु रिएक्टर? देखिए आगे क्वेश्चन है कि नहीं है, चलो अभी है, यहाँ पहले बता देते हैं। परमाणु रिएक्टर क्या जानते हो इसके बारे में? परमाणु रिएक्टर के बारे में क्या जानते हो, बता सकते हो? बता सकते हो आप सभी कि नहीं? जहां पर भी वह जगह जहां परमाणु विखंडन की क्रिया कराई जाती है, जहां परमाणु विखंडन की क्रिया कराई जाती है उसे कहते हैं परमाणु रिएक्टर, उसे कहा जाता है परमाणु रिएक्टर। आप बता सकते हो भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कहां पर लगाया गया? बताएंगे जल्दी से। भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कहां लगाया गया? भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कहां लगाया गया? जल्दी से बताएंगे। तो ये तुम्हारा ट्रॉम्बे मुंबई में भाभा रिसर्च रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा अप्सरा में, अप्सरा नाम का, अप्सरा लगाया गया। ठीक है, ट्रॉम्बे मुंबई में भाभा रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा। ठीक है, अच्छा अगर आपसे पूछा जाए भारत का कामिनी रिएक्टर कहाँ स्थित है? भारत का कामिनी रिएक्टर कहाँ स्थित है? कामिनी रिएक्टर तो ये आपका कलपक्कम में स्थित है, ये आपका कलपक्कम में स्थित है। ठीक है, अच्छा क्या होता है यहाँ पर, एक तरीके से बिजली जहां पर बनाई जाती है, एक तरीके से बिजली जहां पर बनाई जाती है, मतलब विखंडन जहां पे होता है ये कह सकते हो। परमाणु रिएक्टर में नियंत्रक रॉड, जो कैडमियम की रॉड क्या काम करती है, परमाणु रिएक्टर में, परमाणु रिएक्टर में कैडमियम की रॉड का भी इस्तेमाल किया जाता है। वो क्या काम करती है, प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न अत्यधिक ऊष्मा को अवशोषित करती है, विखंडन प्रतिक्रिया, और इस प्रकार तापमान में अधिक वृद्धि को रोकती है। चेन रिएक्शन को नियंत्रित करने के लिए अतिरिक्त न्यूट्रॉन को अवशोषित करती हैं, न्यूट्रॉन की ऊर्जा को कम करती हैं तथा ताकि उन्हें आगे विखंडन प्रति, प्रतिक्रिया के लिए उपयोग किया जा सके। चेन विखंडन प्रतिक्रिया के लिए आवश्यक न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। बताएंगे क्या हो जाएगा शिवानी, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। कैडमियम की रॉड जो कि नियंत्रक रॉड होती है वो क्या करती है, ये जो है चेन रिएक्शन को नियंत्रित करने के लिए ये जो अतिरिक्त न्यूट्रॉन होता है, अतिरिक्त न्यूट्रॉन को अवशोषित करने का काम कौन करती है? अतिरिक्त, ये भी समझाते हैं, अतिरिक्त न्यूट्रॉन को जो है अवशोषित करने का काम कैडमियम की छड़ें करती हैं। अभी हम आपको बता रही हैं सारी की सारी प्रोसेस, पहले क्वेश्चन देख लो किसका क्या क्या काम होता है। परमाणु रिएक्टर में विखंडन प्रतिक्रिया की दर को नियंत्रित करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है जो खुद में ही विखंडन के बिना न्यूट्रॉन अवशोषित करती है। एक तरीके से कह सकते हो कि नियंत्रित करने के लिए जो कि न्यूट्रॉनों को अवशोषित करती है। नियंत्रक छड़ें कौन होती हैं, किसकी बनी होती हैं? नियंत्रक छड़ें किसकी बनी हुई होती है?
किसकी? अभी अभी आपने पढ़ा, कैडमियम की छड़ें इस्तेमाल करी जाती हैं। आपको पता है कैडमियम के अलावा और कौन सी छड़ का इस्तेमाल कर लिया जाता है? और बोरॉन की छड़ों का भी नियंत्रण के लिए कैडमियम या फिर बोरॉन की छड़ों का भी इस्तेमाल कर लिया जाता है। ठीक है, बोरॉन की छड़ों का भी इस्तेमाल कर लिया जाता है। आपको हम बताते हैं बेसिकली प्रोसेस होती क्या है। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन कह दिया जाए, अगर ये यहाँ पर देखो परमाणु रिएक्टर या परमाणु बिजली घर एक तरीके से कह सकते हो, ये कौन सी क्रिया पर आधारित होती है? ध्यान से सुन लेना, ये जो है इसमें कौन सी अभिक्रिया होती है? तो इसमें नियंत्रित नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया होती है, नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया होती है। तो जब नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया होती है ना, तो ये कोशिश की जाती है कि जितना भी विकिरण होता है, जितना भी रेडिएशन होता है, विकिरण जो है अंदर ही बना रहे, जिसके लिए इसके अंदर छह से छह से दस मीटर मोटी किसकी कंक्रीट की दीवार बनाई जाती है, कंक्रीट की दीवार बनाई जाती है। ठीक है, छह से दस मीटर जो है मोटी कंक्रीट की दीवार बनाई जाती है, जो कि इसके रेडिएशन को बाहर नहीं जाने देता, रेडिएशन को बाहर नहीं जाने देता। अब इसी में ही क्या होती है, कुछ नियंत्रक छड़ें लगी हुई होती हैं। नियंत्रक छड़ें, ये नियंत्रक छड़ें किसकी होती हैं? कैडमियम, कैडमियम की होती हैं और बोरॉन की होती हैं। कैडमियम और बोरॉन की नियंत्रक छड़ें होती हैं। ये ये क्या काम करती हैं, इससे जो आपकी किरणें निकलती हैं, रेडिएशन निकलता है, जैसे कि जब विखंडन की प्रोसेस होती है तो इससे तीन न्यूट्रॉन, तीन न्यूट्रॉन उत्सर्जित होते हैं, जो कि किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं? कैडमियम के द्वारा या फिर बोरॉन के द्वारा। किसी को भी इस्तेमाल इसमें किया जा सकता है। ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल दिव्या, ठीक है, नियंत्रित करने नियंत्रक क्षणों में कैडमियम या फिर बोरॉन का इस्तेमाल किया जाता है। अब मंदक के रूप में कौन कार्य करता है? इस प्रक्रिया या प्रक्रिया बहुत तेज ना हो तो एक मंदक का इस्तेमाल करते हैं। मंदक के लिए मंदक क्या करते हैं? न्यूट्रॉनों की गति को कम करने के लिए, न्यूट्रॉनों की गति कम करने के लिए मंदक के रूप में जो है या तो ग्रेफाइट, या फिर भारी जल, जिसको डी टू ओ कह देते हो, इसका उपयोग हम लोग मंदक के रूप में करते हैं परमाणु रिएक्टर में। अगर ध्यान से सुनोगे तो आएगा, नहीं तो तुम्हारे सर के ऊपर से चला जाएगा सब कुछ, ठीक है। इसके अलावा इसी में शीतलक का काम भी होता है। शीतलक, कूलेंट, कूलेंट का काम, कूलेंट का काम कौन करता है बता सकते हो? कूलेंट का काम कौन कर करता है? मतलब परमाणु रिएक्टर में जब टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, जब टेम्परेचर अधिक होता है तो इसमें सोडियम और पोटेशियम कूलेंट का काम करती हैं। अब यही प्रश्न किस तरीके से पूछते हैं, नाभिकीय रिएक्टरों की मूल प्रक्रिया क्या है? आंसर करो। नाभिकीय रिएक्टर की मूल प्रक्रिया, ये संलयन की प्रक्रिया है, रेडियो सक्रियता है, विखंडन है या फिर कोई भी नहीं है। आधे बच्चे तो सोच रहे हैं ये मेरे किसी काम का नहीं है, या हमको तो आता नहीं है, ना आया है ना आएगा। Thank you Ghanshyam. चलो इसको बताओ, नाभिकीय रिएक्टर की प्रक्रिया कैसी प्रक्रिया होती है? अभी अभी आपको बताया, यह एक नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया होती है, यह एक नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया होती है, फिजन, यह एक नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया होती है। अब बताएंगे कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में निम्नलिखित में से कौन सा एक शीतलक कूलेंट के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? कूलेंट के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड का, लिक्विड सोडियम का, सी वाटर का या फिर हैवी वाटर का? बता पाओगे अब किस तरीके से? अभी जब थ्योरी बता दे तो तुम लोग उड़ जाते हो यहाँ से, भाग जाओ, चलो भाग लेते हैं यहाँ से, है ना। फिर जब क्वेश्चन आता है तो कहते हो मैम हमें आता ही नहीं है। अभी आपको बताया शीतलक के रूप में जब भैया टेम्परेचर बढ़ेगा, कूलिंग करने के लिए उसको कुछ तो चाहिए होगा, अब कभी नहीं भूलोगे। बहुत बढ़िया। शीतलक के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं? लिक्विड सोडियम का, सोडियम या फिर पोटेशियम का। अगर पोटेशियम ऑप्शन देता तो पोटेशियम लगा देते, सोडियम ऑप्शन दे रहा तो सोडियम लगा सकते हो। समझ गए कि नहीं समझ गए? ठीक है, तो बताएंगे भारत का पहला परमाणु बिजली घर, इस क्वेश्चन का आंसर करो। भारत का पहला, भारत का पहला परमाणु बिजली घर, परमाणु बिजली घर कौन सा बनाया गया? भारत का पहला परमाणु बिजली घर कहां पर बनाया गया है, किसके सहयोग से बनाया गया है? तो महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में तारापुर, तारापुर बिजली घर बनाया गया है कि नहीं बनाया गया है? किसके सहयोग से बनाया गया है? यूएसए के सहयोग से बनाया गया है, यूएसए के सहयोग से बनाया गया था। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? भारत का पहला परमाणु, ठीक है भैया, ये सब क्लास कौन, ये मेरे को लग रहा है क्लास एट्थ में ही मिल जाता है, एट्थ की NCERT में तो नहीं है। ये पढ़े थे स्कूल में, चैप्टर तो नहीं याद आ रहा है, बट छोटी क्लास में ही पढ़े थे। किसी को याद हो तो बताओ ये कौन से चैप्टर में है, केमिस्ट्री में कौन से चैप्टर में, एक बार जल्दी से किसी को याद हो तो बता दो। बट सबने अपने स्कूल में पढ़ा होगा, बढ़िया से फिगर भी बनाया होगा, मेरे को लग रहा है क्लास नहीं याद आ रहा है भाई हमको, बट पढ़े हुए होंगे। नाभिकीय अभिक्रिया के दौरान श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए न्यूट्रॉनों का अवशोषण करने हेतु, न्यूट्रॉनों का अवशोषण करने के लिए किसका प्रयोग करते हो? बोरॉन का, हैवी वाटर का, यूरेनियम या फिर प्लूटोनियम। न्यूट्रॉनों का अवशोषण करने के लिए किसका प्रयोग करते हो? तो किसका इस्तेमाल किया जाता है? बोरॉन या फिर कैडमियम की छड़ें। नियंत्रक छड़ें कौन सी होती हैं? नियंत्रक छड़ों के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं? कैडमियम या फिर बोरॉन का। कैडमियम या फिर बोरॉन का। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? बोरॉन हो जाएगा। आया कि नहीं आया एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। ये सारी चीजें आपको आ रही हैं। जो बच्चे इंटेलिजेंट है, जो बच्चे स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करते हैं, वो सब तो बहुत अच्छे से कवर कर रहे होंगे। वाह, चलो मेरा एक टॉपिक सिर्फ क्वेश्चन करके तैयार हो गया। और जो बच्चे एकदम होंगे अरे हमको जब थ्योरी पढ़ेंगे तब जा करके हम क्वेश्चन करेंगे, तो फिर आप ज-, आप जानो आपकी लीला जाने। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का कार्य करता है? मंदक का कार्य कौन करता है? मतलब चीजों को धीरे कर देने वाला। मॉडरेटर का कार्य कौन करता है? ओजोन करता है, भारी हाइड्रोजन, भारी जल या फिर हाइड्रोजन परऑक्साइड, है ना। हाँ लीला, तुम्हारी लीला, राम लीला। हाँ प्रमिला, एकदम लल्लन टॉप क्वेश्चन है ना। क्लियर हो गया ना? वही कह रहे हैं, दुख नहीं मनाते हमने पढ़ा कि नहीं पढ़ा। भैया जिस समय जो पढ़ रहे हो पढ़ डालो, मुहूर्त नहीं आएगा। परमाणु रिएक्टर पढ़ने का एक शुभ मुहूर्त आएगा। हो सकता है जिस दिन क्लास चल रही हो उस दिन तुम्हें इमरजेंसी में कहीं जाना पड़ जाए। हाँ जी ना, मंदक का कार्य कौन करता है? तो भारी जल, भारी जल या फिर ग्रेफाइट, D2O या फिर ग्रेफाइट, ये सभी जो है किसका कार्य करती है? मंदक का कार्य करती है ना, ये सभी मंदक का कार्य करती है। नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? हाँ मिनी, मंदक के रूप में थोरियम को, ग्रेफाइट को, साधारण जल को या फिर रेडियम को।
सबके लिए इंपॉर्टेंट है, कुछ भी आ सकता है साइंस में। मान लो आ गया तुम्हारे एग्ज़ाम में, तब तुम ये थोड़ी कहोगे, आयोग ने आउट ऑफ़ सिलेबस। अगर तुम कह भी दोगे तो तुम्हारे नंबर थोड़ी बढ़ा दिए जाएँगे। तैयारी पूरी करके जाओ, पूरा पढ़ के जाते हो तब तो आउट ऑफ़ सिलेबस तुमको लगता है। तो जब आधा छोड़ के जाओगे तब तुम क्या कहोगे? पेपर यूएसए वालों, अंग्रेज़ बना के गए हैं। मंदक के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं? तो ग्रेफाइट का प्रयोग मंदक के रूप में भी करते हैं। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का क्या कार्य होता है? भारी जल क्या कार्य करता है बताएँगे? भारी जल क्या कार्य करता है? न्यूट्रॉनों की गति को कम करने में, न्यूट्रॉनों की गति को बढ़ाने में, रिएक्टर को ठंडा करने में, नाभिकीय क्रिया को रोकने में। बताएँगे भारी जल का क्या कार्य होता है? आउट ऑफ़ गोला क्वेश्चन, हाँ, आउट ऑफ़ माइंड क्वेश्चन। वाह, रज्जो कह रहे हैं हम बोलेंगे दूसरे देश से प्रश्न आए हैं। तुम बोलो चाहे कुछ भी, नंबर ज़ीरो ही मिलेगा, समझ रहे हो कि नहीं? बाकी तुम अगर लकी हुए तो तुम्हारा तुक्का बैठ जाएगा। लक लक बहुत कम ही साथ देता है, है ना? सबको लगता है मेरी किस्मत सबसे बेकार है, है ना? भारी जल का क्या कार्य होता है, क्या कार्य करता है भारी जल? किसके रूप में कार्य करता है? ये न्यूट्रॉनों की गति को धीमा कर देता है। ये न्यूट्रॉनों की गति को क्या कर देता है? धीमा कर देता है। समझ गए कि नहीं? न्यूट्रॉनों की गति को धीमा करता है। किसी परमाणु रिएक्टर में भारी जल क्या होता है? भारी जल क्या होता है? डीआयनाइज्ड वाटर, ऑक्सीजन के अपेक्षाकृत भारी समस्थानिक का एक ऑक्साइड, बर्फ़ और जल का मिश्रण, हाइड्रोजन के अपेक्षाकृत भारी समस्थानिक का एक ऑक्साइड। बताएँगे प्रश्न संख्या सौ। शतक लग गया, शतक लग गया तुम्हारी प्रश्न में, तुम्हारा शतक लेकिन नहीं लगा। हाइड्रोजन के अपेक्षाकृत भारी, डी बता रहे हैं बच्चे, समस्थानिक का एक ऑक्साइड, बिल्कुल सही। भारी जल हाइड्रोजन के अपेक्षाकृत, क्योंकि डी टू है ना, भारी समस्थानिक का एक ऑक्साइड होता है। अगला क्वेश्चन, नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है। ग्रेफाइट का उपयोग हम किसमें करते हैं? ईंधन की तरह, स्नेहक की तरह, विमंदक की तरह, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ग्रेफाइट का यूज़ हम किसके रूप में करते हैं? ग्रेफाइट का उपयोग, ठीक है, ग्रेफाइट का उपयोग हम लोग जो है मंदक के रूप में करते हैं। किसके रूप में करते हैं? ग्रेफाइट का उपयोग हम लोग एक मंदक के रूप में करते हैं, मॉडरेटर। थोड़ा गूगल ट्रांसलेट कर दिया जाता है ना, तो आप लोग इंग्लिश थोड़ा समझ लिया करो, ठीक है ना। न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक और प्रशीतक दोनों की तरह किसका प्रयोग कर लिया जाता है? मंदक और प्रशीतक दोनों।
मंदक और प्रशीतक दोनों में, दोनों की तरह किसका इस्तेमाल कर लिया जाता है? मंदक और प्रशीतक दोनों की तरह किसका इस्तेमाल कर लिया जाता है? ये वाला एक्सेप्शन थोड़ा सा तो मैं लग रहा होगा ना, एकदम नया क्वेश्चन। भारी जल D2O का इस्तेमाल जो है हम लोग मंदक की तरह भी कर लेते हैं और प्रशीतक के रूप में भी कर लेते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, यहाँ से तुम्हारे थोड़े से नए प्रश्न शुरू होंगे जो हमारे बॉन्ड वाले क्वेश्चन हैं। कौन कौन से बॉन्ड होते हैं? सहसंयोजी बंध, आयनिक बंध, हाइड्रोजन बंध, कोवेलेंट बॉन्ड जो बोलते हो, है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड अलग हो गए। तो ये सब चीजें, अब ये क्वेश्चन करने हैं आप सभी बच्चों को। चलो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, आप सभी बताना, नहीं तो हम तो हैं ही बताने के लिए। आयनिक यौगिकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। आयनिक यौगिकों के संदर्भ में आधे बच्चे भाग गए, मतलब ऐसा होता है ना, देख के पता चल रहा होता है ना, है ना, आधे अच्छा ये वाला टॉपिक चलो भाग चलो, है ना, मजा आता है लेकिन क्लास में। आयनिक यौगिक अल्कोहल में अघुलनशील होते हैं। आयनिक यौगिक ठोस अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं। सही कथन का चयन करेंगे। अच्छा देखेंगे कौन कौन बच्चे बताएंगे कि ये आयनिक बंध क्या होते हैं, आयनिक यौगिक कौन से होते हैं, बताएंगे सब, बिल्कुल एकदम अच्छे से दिमाग लगा के बताना है आपको, बिल्कुल दिमाग लगा के बताना है आपको। देखेंगे कौन कौन बताता है। आयनिक बंध को ही हम लोग सह विद्युत संयोजी बंध भी कह देते हैं, विद्युत संयोजी बंध है ना, आयनिक बंध कहीं ना कहीं ये आयनिक बॉन्ड होते हैं जिसको हम लोग विद्युत संयोजी बंध, विद्युत संयोजी बंध भी कह देते हैं। विद्युत संयोजी बंध में बेसिकली क्या होता है, धातु और अधातु, धातु और अधातु का जब जब एक दूसरे से कंबाइन करते हैं और इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है, धातु और अधातु आपस में मिलते हैं, इलेक्ट्रॉनों की होती है साझेदारी, ठीक है, मतलब एक स्थानांतरण होता है, इसी को ही कह दिया जाता है आयनिक बॉन्ड, ठीक है। तो ये जैसे कि NaCl हो गया, NaCl में कौन सा बॉन्ड है, आयनिक बॉन्ड है, लेकिन आयनिक यौगिक क्या होते हैं ये आपको बताना है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है, बताएंगे। आयनिक यौगिक अल्कोहल में अघुलनशील होते हैं, बिल्कुल सही। आयनिक यौगिक ठोस अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं, ये इन्होंने गलत लिख दिया है कि ठोस अवस्था में विद्युत के सुचालक नहीं, लिक्विड अवस्था में होते हैं। तो ए वाला ऑप्शन हो जाएगा कि आयनिक यौगिक अल्कोहल में अघुलनशील होते हैं, ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही, सोनम सिंह बिल्कुल सही। NaCl में कौन सा बंध है, आयनिक सहसंयोजी, उपसहसंयोजी, हाइड्रोजन बॉन्ड। NaCl में कौन सा बंध है, NaCl में कौन सा बंद है ये बताएंगे। NaCl में बंद, देखो भाई एक लेवल के क्वेश्चन हम अभी से करवाने लगे हैं, रीजन कि जब तक तुम्हारा एग्जाम मान लो एस्टेट की तरह दो दिन के अंदर बोल दे परसों तुम्हारा एग्जाम है, मतलब ना हम कहीं के बचेंगे ना तुम कहीं के बचोगे, इसलिए अभी से ही एकदम प्रैक्टिस करवा रहे। दोबारा ये क्वेश्चन लेकर के आएंगे तो तुम फटाफट फटाफट उत्तर बताओ, तो मैराथन करने में मजा भी आएगा अपन को, है ना, तब मजा भी आएगा क्लास लेने में कि बढ़िया से बच्चे कर रहे हैं आंसर, हम भी खुश तुम भी खुश। और अभी गलतियां कर रहे हो, नहीं आ रहा है, सीखो, अभी यही तो टाइम है, है ना, अभी यही टाइम है, सीखो। जैसे दीपावली आती है, दीपावली की तैयारी तुम महीने भर से करने लगते हो, सफाई इकट्ठा करने लगते हो कि भाई चलो मिठाई क्या बनाया जाएगा सोचने लगते हो। अब पता चला दीपावली वाले दिन ही तुम सोच रहे हो लाओ पूरे घर की सफाई कर डालें, पता चला तुम शाम तक दिवाली जलाने के टाइम आया, तुम पड़े हो बीमार, सफाई करते करते एकदम आखिरी स्थिति में पहुंच गए। तैयारी पहले से करनी होती है, लास्ट टाइम क्या है थोड़ा सा देख वेख लिया, हाँ इधर उधर सामान रख दिया, है ना। तो इस तरीके से पढ़ाई भी करनी है आपको, है ना। अब तो दिवाली आ रही है, है ना। NaCl में कौन सा बंद हो जाएगा, आयनिक बॉन्ड हो जाएगा। सोडियम तुम्हारा क्या हो जाता है, धातु। सोडियम तुम्हारा क्या हो जाता है, धातु। क्लोरीन तुम्हारा क्या हो जाता है, अधातु। और धातु और अधातु के बीच में जब इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है, इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफर होता है, तो यही तुम्हारा हो जाता है, यही तुम्हारा क्या हो जाता है, आयनिक बॉन्ड हो जाता है इनमें। चले आगे की तरफ, आगे की तरफ चलें या फिर अभी आज के लिए इतना ही रखते हैं, टाइम तो हो गया है। चलो अच्छा, यहाँ से कल करवाएंगे, यहाँ से कल करवाएंगे कौन सी बिंदु किसका है, किसकी क्या चीजें किसकी कितनी है, ठीक है। इसके आगे कल करवाएंगे, तो कल तुम्हारा ये बॉन्ड वाला चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। आज तुमने अर्धायु काल वाला चैप्टर कर लिया, ठीक है, हाँ कल करेंगे। इसके अलावा तुमने नाभिकीय रिएक्टर, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, परमाणु रिएक्टर, ये सारी चीजें तुमने कर ली। कौन रिएक्टर की तरह, कौन मंदक की तरह, कौन नियंत्रक क्षण, ये सब तुमने कर लिया आज, मतलब तुमने कुछ काम का काम किया है, है ना। और अब एक बजे क्लास हो गई, आप सभी बच्चे ज्वाइन करिएगा, ठीक है। अब एक बजे सभी बच्चे ज्वाइन करेंगे, बाकी कमेंट करके तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सारे बच्चे, ठीक है, तुम्हें पाप लगेगा, सारे बच्चे कमेंट जरूर करके बताया करो लास्ट में, यहाँ नहीं, कमेंट करके बताया करो क्लास आपको मेरी कैसी लगती है, ठीक है। भले ही तुम्हें अच्छी लगती है, हमने मैडम से कह दिया, मैडम को पता है, नहीं, तुमको कमेंट करना होता है, तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है, ठीक है। Thank you so much, take care, bye bye. पढ़िए, सीखिए, रिवाइज करिए और इसी तरीके से बने रहिए हमारे साथ teaching wallah पर। चलिए फिर एक, एक घंटे बाद मिलते हैं।